हेलो दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। और भैया बहुत बड़ी अपडेट ये है कि मेरिट लिस्ट जो है delhi university की वो हो चुकी है रिलीज।
I hope you like this.
अब बहुत सारे बच्चे हो रहे हैं परेशान। क्या परेशान हो रहे हैं कि सर मेरी नहीं आ रही है, नहीं आ रही है, क्यों नहीं आ रही, क्या है समस्या, वो सब दिखा देता हूं। बिल्कुल परेशान नहीं होना है। क्या करना है आपको, सबसे पहले तो जाएंगे इस एडमिशन की, मतलब जो आपकी लिंक है, क्या है वो link, U G admission dot U O D dot A C dot I N. इस पे आप क्लिक करेंगे। इस पे क्लिक करने के बाद आपको जो रजिस्ट्रेशन वाला है आपका, इस पे जाना है और जाके आपको ये सीयूईटी एप्लीकेशन नंबर और साथ ही साथ आपका यहाँ पे जो पासवर्ड है, है ना, उसको लिखना है। फिर आपको ये यहाँ पे कैप्चा जो दिया हुआ है वो लिख देना और यहाँ पे लॉगिन कर देना। जैसे ही इसको लॉगिन करोगे आप तो आपकी विंडो खुल जाएगी। ये आपकी पर्सनल विंडो है, याद रखिएगा। इसमें एक अलग से टैब आ रहा होगा, देखेंगे आप कि माई रजिस्ट्रेशन, माई सीट का एक ऑप्शन अलग से आ रहा होगा, माई सीट बुकिंग या माई सीट एलोकेशन, है ना। अब इसको आप जब क्लिक करेंगे तो क्लिक करेंगे तो यहां कुछ नहीं लिखा आ रहा होगा कि the seat has not been allocated till yet, है ना। क्यों नहीं हो रहा होगा? क्योंकि भाई देखो यार, बहुत सारे बच्चों ने भरा था, ढाई लाख बच्चों ने भरा था यार, कम लोगों ने थोड़ी ना भरा था, भरा था ना। तो सबके ये अपडेट होते हैं, तो उसमें मुश्किल से ये मान के चलो एक से दो घंटे का समय लगता है। आप बिल्कुल परेशान मत होइए, आराम से एक घंटे तक नाश्ता पानी करके बैठो आराम से, फिर उसको क्लिक करना, धीरे से आपको छह सात बजे तक वो दिख जाएगा कि भैया कितनी क्या आपको कौन कौन सी एलोकेटेड सीट मिली है। और उसके बाद आपकी प्रेफरेंसेस जो भी रही थी, जो भी प्रेफरेंसेस रही थी, मान लीजिए आपने सौ प्रेफरेंसेस दी थी तो आपको अस्सी से लेके नब्बे तक की जो प्रेफरेंसेस हैं वो आप उसमें एलिजिबल हैं, वो मेरिट लिस्ट के अंदर आप सबकी कट ऑफ में वो आ रही है। तो आपको होगा क्या भैया कि ये जो अस्सीवें नंबर का कॉलेज और कोर्स आपको अलॉट होगा ये आपको मिल जाएगा प्रेफरेंस के द्वारा। मिल तो ये सारे रहे थे, लेकिन ये अस्सीवें नंबर को आपको क्या किया जाएगा, यही आपको प्रेफर करने को कहा जाएगा। तो आपको कुछ नहीं करना, आप देख लेंगे कि भाई कोर्स और कॉलेज हमारे हिसाब का है, बहुत अच्छी बात है, आपने बड़ी समझदारी के साथ ये नंबरिंग फुलफिल करी थी। तो बस ये आपको क्या कर देना है, इसको एक्सेप्ट कर लेना है, काम आ रहा है तो। और जिन बच्चों को नहीं मिला है, नहीं मिला है फर्स्ट कट ऑफ में, तो बिल्कुल परेशान मत हो, बिल्कुल मत परेशान होना, सेकंड कट ऑफ भी आएगी। कैसे आएगी, क्यों आएगी, देखो इसमें बहुत सारे समझदार लोग होंगे होंगे ना, जैसे इनको दस कॉलेजेस किसी को अलॉट हो रहे हैं इनकी मेरिट लिस्ट, तो ये किसी एक को चुनेंगे, बच जाएंगी सीटें, बचेंगी कि नहीं बचेंगी, बिल्कुल बचेंगी। इसमें भी क्या है भैया, आपको आज पांच बजे से जैसे ही आपका ये रिजल्ट आया है उसको लेके, आज कितनी उन्नीस तारीख है, उन्नीस से भैया इक्कीस तारीख तक के चार बज के उनसठ मिनट शाम तक के, है ना, यहां तक आपको क्या करना है, इस समय में आपको पे करना है, है ना, सीट को एक्सेप्ट करना है। और एक्सेप्ट करने के बाद फी पे वगैरह जो पेमेंट है उसको प्रोसीजर आपको करना है। जिनने कर दिया तो उनके लिए ये अलॉट होगा। याद रखिएगा, अगर पेमेंट आपने नहीं किया तो ये अलॉटमेंट आपका कैंसिल हो जाएगा। नहीं तो आप कहो कि सर वो तो सेकंड मेरिट और सारी चीजें, नहीं भैया, पे कर देना तब अलॉट हो पाएंगी ये चीजें, नहीं तो ये कैंसिल कर दी जाएंगी। साफ सुथरे आदेश du university ने पहले ही दे दिए थे कि भैया यहाँ पे ये विंडो है, इस विंडो में आपको ये प्रक्रिया करनी है। और अब आप कहोगे कि सर वो तो उनने ये भी बोला था कि 18 तारीख को कट ऑफ आ जाएगी, लेकिन आई तो 19 तारीख को, तो एक दिन बढ़ना चाहिए। लेकिन नहीं, du का कहना यह है कि भैया 19 से 21 तक का पर्याप्त समय है, इतने में आराम से लोग बाग सब कर सकते हैं जिनको अलॉटमेंट हुआ है। सो आपको बिल्कुल भी ये वेट नहीं करना है कि ये डेट बढ़ जाएगी, नहीं बढ़ेगी यानी नहीं बढ़ेगी, इसलिए आपको पेमेंट कर देना है। और कोई समस्या आ रही हो तो बता देना भैया, आपके लिए यहाँ पे हम तत्पर हैं हर रिजॉल्व करने के लिए जो आपकी समस्या है। तो मिलेंगे अगले वीडियो में और डिटेल जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।
I hope you like this video. For more such videos, keep watching our channel. And do not forget to like, share and subscribe.